Hey guys welcome back to the channel. Hope करता हूँ कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे। सो गाइस आज हमारे साथ में all new Maruti Suzuki Brezza और ये हमारी फैमिली ब्रेजा है जिसको ऑलमोस्ट थ्री मंथ्स हो चुके हैं। आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि जब हम एक न्यू कार परचेज करते हैं और उसकी first service आ जाती है ना, तो उसकी first service के अंदर क्या-क्या किया जाता है, क्योंकि काफ़ी लोगों के माइंड में ना मिथ होता है कि first service के अंदर ना कुछ भी नहीं किया जाता, सिर्फ वॉशिंग करने के बाद ना कस्टमर्स को कार रिटर्न कर दी जाती है। बट ऐसा नहीं है, क्योंकि first service के अंदर काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको इंस्पेक्ट किया जाता है। कार के मैकेनिकल चीज़ें भी होती हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स भी होते हैं जिनको इंस्पेक्ट किया जाता है और उसके बाद वॉशिंग करने के बाद कस्टमर्स को रिटर्न की जाती है कार। तो क्या-क्या चीज़ें की जाती हैं इंस्पेक्ट, वो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर इन डिटेल बताने वाला हूँ, क्योंकि हमारे इस ब्रेजा को, अ, तीन महीने हो चुके हैं और इसकी जो first service है वो भी कंप्लीट हो चुकी है, तो पूरा जो एक्सपीरियंस है ना वो हमें हो चुका है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसी बारे में बताने वाला हूँ। साथ ही रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आज जो मैं आप लोगों को first service के बारे में नॉलेज देने वाला हूँ ना, शायद ही आप लोगों को इन डिटेल किसी ने इस बारे में अभी तक बताया हो यूट्यूब के ऊपर। सो अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि ऐसे अपकमिंग कंटेंट आप लोगों से मिस ना हो। सो सबसे पहली चीज़ आती है कि आपको अब सर्विस कब करानी है। जब आप कार परचेस करते हैं, यानी कि डेट ऑफ सेल से एक महीना या फिर आपके 1000 किलोमीटर, दोनों में से एक भी चीज़ अगर फुलफिल हो जाती है तो आपको अपनी कार की सर्विस करानी है। अब हमारे साथ क्या था कि हमारे 45 दिन हो गए थे, बट कार जो है वो 300 एंड समथिंग किलोमीटर ही रन हुई थी, तो जो क्राइटेरिया है एक महीने वाला वो फुलफिल हो गया था, इसलिए हमने अपनी कार की सर्विस कराई। तो दोनों में से कोई भी चीज़ अगर एक फुलफिल हो जाती है तो आपको अपनी कार की सर्विस करानी है और अपना जो नियरेस्ट, अ, सर्विस स्टेशन है या फिर सर्विस सेंटर्स, वहाँ पर आपको कांटेक्ट करना है और वो पिक एंड ड्रॉप भी आपको अवेलेबल करा देते हैं। अब जैसे हमने जो सर्विस है वो नेक्सा प्लैटिनम से कराई थी, तो वहाँ से हमें पिक एंड ड्रॉप की सर्विस भी मिल गई और जो बिल वगैरह की चीज़ें हैं वो कोई भी हमने पे नहीं की थी, क्योंकि जो first service है वो आपके फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। सो बात आती है कि इसकी first service के अंदर क्या-क्या चीज़ें इंस्पेक्ट की जाती हैं। सबसे पहले तो इसका जो नाम होता है first service का, वो होता है फर्स्ट इंस्पेक्शन सर्विस। कितना किलोमीटर पे होती है वो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब यहाँ पर मैं हेल्प ले रहा हूँ, अ, सर्विस मैनुअल का, बुकलेट का, जिससे कि एक भी जो चीज़ है ना वो रह ना जाए आप लोगों को बताने के लिए। तो यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें इंस्पेक्ट की जाती हैं, उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ जो कि इंस्पेक्ट की जाती है वो है इसका इंजन। अब इंजन के अंदर क्या-क्या इंस्पेक्ट किया जाता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सबसे पहले इसका इंजन का कूलेंट जो है उसके लेवल को चेक किया जाता है, इंस्पेक्ट किया जाता है कि कोई लीकेज तो नहीं है, जो लेवल है वो मेंटेन है या फिर नहीं है। सेकंड चीज़, इसके engine oil, engine oil filter, drain plug gasket, इनका लेवल और जो लीकेज है उसको इंस्पेक्ट किया जाता है। तीसरी चीज़, इसका जो कूलिंग सिस्टम है, हॉर्सेस और कनेक्शन, वहाँ पर कोई लीकेज या फिर जो लेवल है वो ठीक है या फिर कोई डैमेज तो नहीं है, इन चीज़ों को चेक किया जाता है। तो ये जो तीन चीज़ें हैं ये इंजन के अंदर चेक की जाती है। अब नेक्स्ट जो चीज़ है वो चेक की जाती है इसका क्लच एंड ट्रांसमिशन। अब क्लच एंड ट्रांसमिशन के अंदर जो चीज़ें चेक की जाती है यानी कि इंस्पेक्ट की जाती हैं, वो इसका क्लच फ्लूइड, वो लेवल उसका ठीक है या फिर लीकेज तो नहीं है, वो चीज़। सेकंड चीज़, क्लच जो है उसमें कोई स्लिपिंग तो नहीं है, ड्रैगिंग तो नहीं है या फिर एक्सेस कोई डैमेज तो नहीं है, उसको भी इंस्पेक्ट किया जाता है। तीसरी चीज़, मैनुअल ट्रांसएक्सल ऑयल यानी कि जो इसका गियर बॉक्स है उसके ऑयल का लेवल वगैरह चेक किया जाता है, लीकेज है उसको चेक किया जाता है, पूरा इंस्पेक्ट यहाँ पर किया जाता है। नेक्स्ट चीज़, होसेस, ऑटोमेटिक ट्रांस ट्रांसएक्सल कूलर, कोई लीकेज तो नहीं है, डैमेज तो नहीं है, वो चीज़ चेक की जाती है। यानी कि अगर आपकी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाली कार है तो उसके भी जो गियर ऑयल वगैरह जो लीकेज तो नहीं है, लेवल वगैरह ठीक है या नहीं है, वो भी यहाँ पर चेक किया जाता है। गियर जो शिफ्टर है वो स्मूथ हो रहा है या फिर नहीं हो रहा, वो यहाँ पर चेक किया जाता है। तो ये जो चीज़ें थी वो आपसे रिलेटेड थी क्लच एंड ट्रांसमिशन से। अब नेक्स्ट चीज़ आती है इसके ड्राइव शाफ्ट में, यहाँ पर कोई ड्राइव शाफ्ट के अंदर नॉइज़ तो नहीं है, उसको इंस्पेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट चीज़ आती है ब्रेक। अब ब्रेक के अंदर भी काफ़ी सारे कंपोनेंट्स हैं जिनको यहाँ पर चेक किया जाता है, जैसे कि ब्रेक फ्लूइड के लेवल को, लीकेज को चेक करते हैं। नेक्स्ट चीज़, जो ब्रेक पेडल है उसके अंदर कोई हार्ड तो नहीं है और पूरा जो जिस तरीके से काम करना चाहिए उसके लेवल को पूरा इंस्पेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट चीज़ है इसके पार्किंग ब्रेक जो लीवर है उसके केबल के अंदर कोई प्ले तो नहीं है, वो यहाँ पर चीज़ें चेक की जाती हैं। नेक्स्ट चीज़ आती है इसके ब्रेक पैड्स और डिस्क पैड्स को यहाँ पर चेक किया जाता है, कोई वेयर एंड टेयर तो नहीं है, वो चीज़ यहाँ पर चेक की जाती है। और उसके बाद आता है ब्रेक होसेस एंड पाइप्स को यहाँ पर चेक किया जाता है कि प्रॉपर जो फ्लूइड है वो ट्रांसफ़र हो रहा है या नहीं हो रहा, वो यहाँ पर चेक करते हैं। नेक्स्ट चीज़ आती है इसका मास्टर सिलेंडर, व्हील सिलेंडर और कैलिपर पिस्टन जो है उसके अंदर कोई लीकेज तो नहीं है फ्लूइड्स के अंदर, वो यहाँ पर चेक किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें ब्रेक्स के अंदर की जाती हैं। नेक्स्ट चीज़ आती है इसके व्हील के लिए कि व्हील के अंदर भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनको चेक किया जाता है, जैसे कि टायर्स, उनके अंदर एयर प्रेशर पूरा है नहीं है, अब नॉर्मल कोई वेयर तो नहीं है, क्रैंक तो नहीं है, रोटेशन वगैरह ठीक से हो रही है नहीं हो रही है, वो यहाँ पर इंस्पेक्ट करते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट चीज़ आती है व्हील्स, इसके डैमेजेस को देखा जाता है कोई डैमेज तो नहीं है। नेक्स्ट चीज़ आती है इसके फ्रंट और रियर जो व्हील बेरिंग्स हैं उनको यहाँ पर चेक करते हैं, कोई लूज तो नहीं है, कोई डैमेज तो नहीं है। तो ये सारी चीज़ें व्हील के अंदर की जाती हैं। नेक्स्ट चीज़ आती है इसके फ्रंट और रियर सस्पेंशन को भी यहाँ पर चेक किया जाता है। अब इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें इंस्पेक्ट की जाती हैं वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। सस्पेंशन के स्ट्रट के अंदर कोई ऑयल लीकेज तो नहीं है, डैमेज तो नहीं है, वो यहाँ पर चेक करते हैं। नेक्स्ट चीज़ रियर स्प्रिंग में कोई डैमेज तो नहीं है, शॉक एब्जॉर्बर्स के अंदर जो कि हमारे शॉकर्स हैं उसके अंदर कोई ऑयल की लीकेज तो नहीं है, उसको यहाँ पर चेक किया जाता है। नेक्स्ट जिस चीज़ को इंस्पेक्ट किया जाता है वो है इसका स्टेयरिंग। अब स्टेयरिंग के अंदर कोई प्ले तो नहीं है, लूज तो नहीं है, उसको चेक किया जाता है। इसकी रॉड्स, आर्म्स के अंदर कोई डैमेज तो नहीं है, वेयर एंड टेयर तो नहीं है, उसको यहाँ पर चेक करते हैं।
स्टेयरिंग जो है टिल्ट ऑपरेशन, वो टिल्ट ऊपर नीचे आराम से हो रहा है नहीं हो रहा, उसको यहाँ पर चेक करते हैं। नेक्स्ट चीज़ आती है इसके इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट से रिलेटेड, यानी कि बैटरी का जो वाटर लेवल है वो ठीक है नहीं है, जो इसकी वोल्टेज है वो ठीक है नहीं है, उसको यहाँ पर इंस्पेक्ट किया जाता है। वायरने वायरिंग हार्नेस के अंदर कुछ जो कनेक्शंस हैं वो लूज तो नहीं है, वो चेक करते हैं। लाइटिंग सिस्टम जो है, मतलब कि सारी कार जो है पूरी कार, इसके जितने भी लाइटिंग कंपोनेंट है, headlight, tail light, fog lamps, indicator, अंदर की लाइट्स, कैबिन लाइट्स, वो पूरी ऑपरेशनल है या नहीं है, उसको भी यहाँ पर चेक किया जाता है। वाइपर्स जो है नेक्स्ट चीज़, उसको यहाँ पर चेक किया जाता है, कोई डैमेज तो नहीं है, लूज तो नहीं है। उसके बाद आता है आपका हॉर्न, हॉर्न को भी यहाँ पर चेक किया जाता है। उसके बाद आते हैं आपके यूएसबी और जो एसेसरी सॉकेट्स हैं इनको यहाँ पर चेक करते हैं। और सनरूफ अगर आपकी कार के अंदर है तो उसको भी ऑपरेशनल है नहीं है, ठीक से काम कर रहे नहीं कर रही है, उसको भी यहाँ पर चेक किया जाता है। नेक्स्ट चीज़ आती है इसके वायरलेस डॉक, उसको भी यहाँ पर चेक किया जाता है, यानी कि अगर आपका आ, कार के अंदर वायरलेस चार्जिंग है तो वो काम कर रहा है नहीं कर रहा है, उसको भी चेक करते हैं। नेक्स्ट चीज़ आती है इसकी बॉडी। बॉडी के अंदर भी काफ़ी चीज़ों को इंस्पेक्ट किया जाता है, जैसे कि लैच लैचेस है, हिंजेस है, लॉक्स हैं, पूरी कार के जो लॉक्स हैं, हिंजेस हैं, वो प्रॉपर ऑपरेशनल है नहीं है, उसको भी यहाँ पर प्रॉपरली चेक किया जाता है। नेक्स्ट चीज़ आती है इसका एयर कंडीशनर एसी। एसी जो है वो ऑपरेशनल है नहीं है, उसको यहाँ पर चेक करते हैं। और पूरा जो इसका फिल्टर है उसको भी यहाँ पर इंस्पेक्ट किया जाता है। और नेक्स्ट चीज़ आती है एंड में रोड टेस्ट। रोड टेस्ट किया जाता है कि कार के अंदर कोई नॉइज़ तो नहीं है, ब्रेक्स वगैरह ठीक लग रहे हैं नहीं लग रहे हैं, या फिर बॉडी या चैसी के अंदर कोई नॉइज़ है नहीं है, उसको भी यहाँ पर पूरा चेक किया जाता है। सो आप लोगों ने देखा कि कितने सारे जो चेक्स हैं वो यहाँ पर किए जाते हैं first service के अंदर। और अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं काउंट करूँ तो 40 से 45 के आसपास जो पूरी चेकलिस्ट है ना वो यहाँ पर है, और उनको यहाँ पर first service के अंदर चेक किया जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और आपको भी अब पता चल गया होगा कि कितने सारे जो चेक्स हैं ना वो अलग-अलग कंपोनेंट्स के से रिलेटेड हैं और वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है जिनको यहाँ पर चेक किया जाता है। अब बात आती है इसकी सर्विस कॉस्ट की। सो ये जो सर्विस होती है ना ये फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, इसके अंदर आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते। सो जो बिल होता है वो ज़ीरो होता है। सो गाइज आप लोगों ने देखा कि कितने सारे जो चेक्स हैं वो यहाँ पर किए जाते हैं, और होप करता हूँ कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा रेफरेंस एक आ गया होगा कि first service कितनी ज़्यादा नेसेसरी है और आपकी कार के लिए भी कितनी ज़्यादा नीडफुल है। सो होप करता हूँ कि आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ आ पाई होंगी। सो आप लोगों से मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लीजिए और इस वीडियो को ना शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं चाहे या फिर आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि ये जो अवेयरनेस है ना first service के बारे में शायद ही किसी ने इतनी इन डिटेल किसी को बताया हो, तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि ये जो नॉलेज है ना वो हर किसी तक पास ऑन हो सके। सो गाइस उम्मीद करूँगा कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और नए अपडेट के साथ। Till then take care, be safe and bye bye.